दोस्तों, सबसे पहले आप सबको प्रणाम और नवरात्रि की हार्दिक बधाइयाँ आप सबको। काफ़ी अरसे के बाद मैं आपसे मिलने वाला हूँ, या आप मुझे देख रहे होंगे YouTube पे, शायद डेढ़ साल से भी ज़्यादा। आपके दिलो दिमाग में क्वेश्चन तो आता होगा कि इसकी video क्यों नहीं आती। इस बात का को क्लैरिफिकेशन आज मैं दूंगा। और दूसरा जो सबसे जो इम्पोर्टेंट टॉपिक होगा मुझे आप आपके लिए क्लैरिफाई करना, वो ये कि जो gaurav tiwari भाई की जो डेथ हुई थी और उनके गले पे जो निशान आया था उसको Black मार्क बोल करके काफ़ी मतलब भूत प्रेत का एंगल जोड़ा गया था। भानगढ़ की churail और बहुत तरह की churail jinn jinnat इनसे जोड़ा गया था। हर तरह के लोगों ने हर कुछ जोड़ा था। इसका आज बहुत बड़ा खुलासा हो गया है। आज क्या मतलब ये चार पाँच महीने पहले हो गया है, मैं चुप था, लेकिन हाँ मुझे आपसे शेयर करना था अप्रोप्रिएट टाइम पे। देखो, ये तो मैंने बता दिया कि दो चीज़ आज दो बात मैं करूँगा, दो टॉपिक कवर करूँगा। एक अपने बारे कि हाँ मैं video क्यों नहीं कर रहा था, दूसरी जो गौरव भाई के बारे बोला, डेमोनिक मार्क बोलते हैं उसको कुछ लोग, कुछ लोग ब्ला ब्ला कुछ भी बोलते हैं। चलिए, मैं video क्यों नहीं कर रहा था बताता हूँ। 2021 सितंबर में gaurav tiwari के ऊपर एक बुक लॉन्च होती है, ghost hunter gaurav tiwari। इस पे मैंने video भी किया हुआ है पहले, आप मेरे YouTube चैनल पे देख सकते हैं। 2021 की डेट पे मिल जाएगा आपको ये, 2021 सितंबर के आसपास की बात होगी ये। हम बड़े खुश हुए, आईपीएस के लोग बहुत खुश हुए। आईपीएस मतलब इंडियन paranormal सोसाइटी, जिसको gaurav tiwari चलाते थे, कि चलो ज़िंदा होते हुए तो इनको इतना नाम नहीं दिया दुनिया वालों ने, अब तो चलो कुछ तो मिला। हम काफ़ी दिन बड़े एक्साइटेड थे कि चलो कुछ तो हुआ है गौरव को लेकर के, लेकिन ये जो हमारी सोच था, सोच थी ना, ये हमें ही उल्टी पड़ गई। पूछो कैसे। जो पब्लिशिंग हाउस था जिसने किताब को पब्लिश किया था, या उसके जो पब्लिशर थे, जो भी हों, इन्होंने क्या किया कि तमाम यूट्यूबर्स को पकड़ने लगे बिना उनके क्रेडिबिलिटी जाने। किसी के वन मिलियन सब्सक्राइबर हैं, किसी के टू मिलियन हैं, किसी के फाइव लैक्स हैं, किसी को ठीक से बोलना भी नहीं आता है, किसी को ठीक से ये भी नहीं पता है कि कॉन्शियसनेस का मतलब क्या होता है। ठीक है, मतलब इस तरह के यूट्यूबर्स से उन्होंने उन्होंने क्या किया कि किताब को देना फ्री में शुरू किया उनको कि भाई बुक का प्रचार करो। ऑब्वियस सी बात है, अब उन्होंने बोला कि नहीं बोला, क्या बोला कि तुम्हें जो बोलना है भाई यूट्यूबर साहब, तुम, तुम्हारी मर्जी, तुम जो बोलना चाहो बोलो, हम, हमारा कोई लेना देना नहीं है। I don't know, मुझे ये सब नहीं पता है। लेकिन देखो उन यूट्यूबर्स ने बड़ा तगड़ा फ़ायदा उठाया है इसका। उसमें यूट्यूबर्स भी थे, उसमें इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंस भी, इन्फ्लुएंसर भी थे, Facebook तो उसी में आ गया, मेटा में इनके इन्फ्लुएंसर भी थे। इन्होंने ताबड़तोड़ मेहनत करके दोबारा ये प्रूफ कर दिया कि gaurav tiwari को भानगढ़ की churail ने मारा था। अब वापस जाते हैं 2016 में, 7 जुलाई 2016 जब gaurav tiwari की डेथ हुई थी। पूरे मीडिया में एक खबर चल रही थी कि नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी, जी इसने बयान दिया, उसने दिया, घर वालों ने दिया, ऐसा दिया, वैसा दिया। लेकिन जैसे ही फैक्ट आया दिल्ली पुलिस के पास, और जब दिल्ली पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया गौरव भाई को लेकर के कि उनके डेथ कर क्या असली रीज़न था, मीडिया से न्यूज़ ही गायब हो गया, बिल्कुल गायब ही हो गया, ख़त्म, कोई चर्चा नहीं, कुछ नहीं। चलो ये भी ठीक है भाई, मीडिया वाले हैं, उनके पास दस तरह के काम होते हैं, दस तरह के टॉपिक हैं। मैंने अपने लेवल पे मेहनत करना शुरू किया अपने YouTube के माध्यम से कि देखो भाई, जिस तरह के थे gaurav tiwari और अपने एक अच्छे खासे प्रोफेशन को छोड़ करके एक ऐसे प्रोफेशन में आ गए थे। इनफैक्ट इसको मैं प्रोफेशन नहीं कहता हूँ, ये एक शौक़ होता है, लेकिन उन्होंने इनको, इसको क्या प्रोफेशन बना लिया था, ये सबसे बड़ी गलती की थी उन्होंने। और वो बार बार दुनिया को कहते थे कि लोगों से, भूतों से या इस तरह के पावर से, out of body experience, blah blah जो भी है, कोई भूत कहता है, कोई jinn कहता है, कोई jinnat कहता है, कोई churail कहता है, आ, पता नहीं क्या क्या लोग बहुत कुछ बोलते हैं। अब तो इनसे डरना नहीं चाहिए, नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। ये क्या है, इंटरेक्ट करना चाहते हैं, ये आपसे इंटरेक्ट करना चाहते हैं। मेरे बहुत सारे ऐसे वीडियोस हुए, कहीं कुछ ऐसा लगा भी मुझे तो मैंने लोगों के सामने इसको एक तरीके से प्रेजेंट किया कि देखो मुझे ऐसा लगा है। एडिटिंग मुझे नहीं आती, हाँ video का एनालिसिस करना मुझे अच्छे से आता है, एडिटिंग मुझे नहीं आती, और शायद इसलिए आज तक मैं यूट्यूबर नहीं बन पाया, वो कोई बात नहीं है। लेकिन पिछले साल की बात बता रहा हूँ, 2022, जब मैंने लास्ट शो किया था news18 India के साथ, बेगुनकुदार रेलवे स्टेशन का, कि 42 साल से वो रेलवे स्टेशन बंद है वहाँ पे churail के कारण। हमें जब कुछ नहीं मिला तो भर भर के लोग YouTube के लिंक भेजने लगे कि सर आपने ठीक से इन्वेस्टिगेशन नहीं किया, यहाँ कुछ तो है, नहीं तो लोग video क्यों बना रहे हैं।
मेरे पास दो तरीका था, या तो उनसे हाथ जोड़ दूँ कि भैया ठीक है आप ही जानते हो, आप video देखो, आप ही निकालो निष्कर्ष क्या है, या जो हम वहाँ गए हैं, वहाँ रहे, हमने इन्वेस्टिगेशन किया है, हम बेवकूफ़ हैं। क्रिमिनल से भरा भरा पड़ा इलाका है वो, नक्सल्स, माओइस्ट, उनका गढ़ है वो। हमने तो वहाँ पे शूट इसलिए कर लिया क्योंकि news18 India वालों का लाइनअप था, इन्होंने रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के गार्ड्स, आर्म गार्ड, बंदूक वाले मंगवा लिए थे वहाँ पे। खुद से अगर जाते तो खुद हमें भूत बना देते वो। धीरे धीरे मुझे बड़ा दुख लगने लगा कि यार देखो पाँच साल मैंने मेहनत किया है गौरव को, मतलब दुनिया को बताने में कि उसकी डेथ कैसे हुई, फिर से यूट्यूबर उस किताब के बिना पे उसको फिर से वहीं लेकर के आ गए हैं, फिर से उसी जगह लेकर के आ गए हैं जहां उनके डेथ का राज दफन हुआ था, फिर से उसी जगह पे लेकर के आ गए। इसीलिए मैं कोई भी पैरा video नहीं कर रहा था। मुझे बहुत लोकेशंस मिले, झारखंड में मुझ-, मिले, मुझे बंगाल में मिले कुछ लोकेशंस, बीच में उड़ीसा गया था वहाँ मुझे लोकेशंस मिले, आ, कुछ छः सात टीवी शोज़ के भी ऑफ़र आए थे जिसमें अच्छे अच्छे चैनल हैं, आज तक भी है, news18 भी है और एक आपका एबीपी भी है। लेकिन मैंने कहा कि नहीं, मैं नहीं कर सकता हूँ, मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपना बाइट दे सकता हूँ अपने, चाहे मेरा दिल्ली वाला ऑफिस हो चाहे रांची में जहाँ भी रहूँ, स्काइप के ज़रिए या जूम के ज़रिए मैं अपना बाइट दे सकता हूँ आपको। अगर पैनल डिस्कशन है, मैं आपके साथ जाऊँगा कहीं नहीं, मैं अपना टाइम नहीं लगाऊँगा इसमें। अब आप सोच रहे होगे यार ये तो बहुत बड़ी बात बोल रहा है, न्यूज़ चैनल को मना कर रहा है कि अपना टाइम नहीं लगाऊंगा। देखिए, हर इंसान का अपना एक मकसद होता है। आप जिस दिन ये सोचना शुरू करेंगे ना कि हाँ आप दुनिया में क्यों आए हो, मकसद क्या है आपका, पैदा सब होते हैं, बड़े होते हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, ज़िंदा रहने के लिए जो नॉर्मल, अ, प्रोसीजर है, खाना पीना, मेडिकल फैसिलिटी सबको चाहिए। लेकिन बहुत ऐसे लोग होते हैं कि उनको लाइफ में कुछ करना होता है। आप महेंद्र सिंह धोनी को ले लीजिए, उन पक्की नौकरी थी उनकी रेलवे में, लेकिन देखिए क्रिकेट उनका जुनून था, छोड़ दिया उन्होंने। लेकिन हाँ, वो ऐसे फील्ड में चले गए और उन्होंने अपने आप को ऐसा साबित किया कि आज दुनिया उनका लोहा मानती है। बहुत ऐसे आपको एग्जाम्पल मिल जाएंगे, बहुत ऐसे एग्जाम्पल मिल जाएंगे आपको कि, अ, लोगों ने क्या किया है कि पढ़ाई तो एमबीए का किया है, लेकिन उनको डांसिंग में इंटरेस्ट था तो वो डांसर बन गए, सिंगिंग में इंटरेस्ट था, सिंगर बन गए, टॉप लेवल के सिंगर बन गए वो। पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी है, डिग्री है, लेकिन तो ये चीज़ होता है। तो मैं वही कहने चाह रहा था कि मैं क्यों, मैं दिल्ली क्यों आया, मेरा मकसद था दिल्ली आने का अर्न करना।
अगर कोई नॉर्मल सी जॉब करनी होती तो मैं झारखंड, अपना जो मेरा गरीब राज्य है, मतलब आप उसको कह लीजिए कि वो बहुत पुअर स्टेट है, वहाँ से दिल्ली क्यों आता। मुझे बस अब भरोसा था अपने ऊपर कि हाँ मैं मेहनत कर सकता हूँ। मैंने सोलह सोलह घंटा किसी टाइम में काम किया है। 2000 आप कह लो कि 6 से लेकर के 2010-11 के बीच में, तभी एक कंपनी में बना पाया अच्छी खासी। अच्छा, आपको अच्छी खबर देता हूँ, इस साल मेरी company NPC wireless vendor बनी आदित्य बिरला की, दीप इंडस्ट्रीज़ की, ओएनजीसी की, मतलब O N oil and natural gas commission जो आप सुनते रहते हो। तीसरा, इसरो में हमने एक छोटा सा प्रोजेक्ट किया, हम बड़े छोटे से उसके पार्ट है चंद्रयान थ्री के। 400 प्राइवेट और पब्लिक कंपनी ने चंद्रयान थ्री के लिए काम किया था। उसमें से एक एनपीसी वायरलेस भी है जिसने छोटा सा एक कंट्रीब्यूशन दिया इसरो को। अब इससे मैं भी लाइम लाइमलाइट में आ गया। वहाँ के जो कुछ टेक्नीशियंस हैं, साइंटिफिक ऑफिसर्स हैं, बात होती है हमारी, उन्होंने हमारा चैनल भी देख लिया, पता लग गया उनको। एक दिन ये बोला कि आप इतनी एडवांस बातें करते हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी, वायरलेस कम्युनिकेशन, आप मून से video यहाँ कैसे आएगा आप उसकी बात करते हैं, लेकिन आपको नहीं लगता है कि आप जो कंटेंट बना रहे हैं भूत प्रेत, आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं या उनको उनके अंदर अंधविश्वास भर रहे हैं science के नाम पे? आ, तो मैंने कहा कि सर देखिए, मैंने फील किया है, इसीलिए इतना समय नहीं था कि मैं सारी स्टोरी बताऊं about Gaurav and all that. मैंने कहा देखिए सर, मैंने फील किया, मुझे जो लगता है मैं बताता हूँ, बाकी मेरी कोशिश होती है कि मैं अंधविश्वास ना फैलाऊँ। तो उन्होंने मुझे ये बोला कि मैं तो आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आपको जो नॉलेज है, आप आने वाले जनरेशन को या बच्चे को जो स्कूल में है या जो कॉलेज में है, उनको अपने कंटेंट से उनको इनलाइटन करो आप। मैंने कहा हाँ सर, ये तो ज़रूरी है ही। अब रही बात देखिए आफ्टर लाइफ की, ये एक पर्सनल सब्जेक्ट होता है, मैं मानता हूँ। हो सकता है मेरे साथ कोई यहाँ बैठा हुआ हो, मेरा दोस्त, बहुत सारे मेरे दोस्त आते हैं यहाँ, वो नहीं मानते हो, कहते हैं अरे राज भाई कभी फील ही नहीं किया, देखा ही नहीं, टीवी पे देखा है, टीवी पे भूत देखा है। अब जो टीवी पे भूत देखा है उनको लगता है भूत वैसा ही होता है। खैर छोड़िए। तो मैं ये कह रहा था कि एक मेहनत करने के लिए मैं दिल्ली आया, बिज़नेस खड़ा करने के लिए, चलो कर भी लिया, लेकिन अब ऐसे बिज़नेस में आ गया जहाँ टाइम मैनेज कर पाना बड़ा मुश्किल होता है। एक एक घंटा, एक एक घंटा आप कह लीजिए कि मेरे ऊपर भारी पड़ता है। अभी जो मैं video कर रहा हूँ रात को सुनसान में, यहाँ पर अभी एक डेढ़ बज रहे होंगे मेरे ख्याल से।
इसको क्या करना है, लैपटॉप पे ट्रांसफ़र करना है, अपलोड कर देना है। लेकिन मैं किसी साइट पे जाऊंगा, दूर जाऊंगा तो उसका अलग है, छः घंटे लगे, सात घंटे लगे, दस घंटे लगे, खर्च अलग है। चलो खर्च भी छोड़ो आप, फिर आऊँगा, दूसरा दिन भी गया, बहुत ज़्यादा अगर दूर चला गया, जैसे टीवी वाले बोलते हैं राजस्थान के इस कोने में चलो, बाड़मेर चलो, भाई बाड़मेर आना जाना, इन्वेस्टिगेशन कहना रहना, मतलब वीक का चार दिन गया ना, इतना वो पे करते हैं, सीधी सी बात है, टीवी चैनल्स वाले इतना पे नहीं करते हैं। अब आप भी कह रहे होंगे कि बड़ा ये भचर भचर बहुत ज़्यादा कर रहा है, बड़बड़ता बहुत ज़्यादा है, बहुत बोलता है ये। चलिए मैं भी कुछ बोल लेता हूँ। देखिए, जो मेरी लेवल है YouTube में, अगर मैं महीने में छः video भी करूँ इधर उधर जा कर के, इंडिया के इधर के लोकेशन उधर की, मतलब पूरे इंडिया की कहीं पे भी जहाँ भी आप लोग बोलते हैं कि यहाँ जाओ वहाँ जाओ, और उस पर मतलब ठीक ठाक व्यूज़ भी आ जाते हैं, दो लाख तीन लाख चार लाख ऐसे हर video पे। बस आपको छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, तो भी मैं YouTube से शायद पाँच रुपये अर्न कर पाऊँगा और एक महीने में मेरा बिज़नेस मुझे टू हंड्रेड रुपीज़ अर्न करके देता है एक महीने में। तो अब सोचिए कहाँ पाँच रुपये इतना समय लगा के, टाइम लगा के, कहाँ दो सौ रुपये। आपको लग रहा होगा Waqar Raj थोड़ा सा मटेरियलिस्टिक हो गया है। देखिए, जब तक आपको भगवान ने शरीर दिया है ना, थोड़ा बहुत मटेरियलिस्टिक आपको होना चाहिए, बहुत ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा बहुत। जब तक आप अपने बारे नहीं सोचेंगे, जब तक आपकी लाइफ सही नहीं होगी, आपके बच्चों की लाइफ सही नहीं होगी। जब आपके बच्चों की लाइफ सही नहीं होगी, उनका करियर नहीं बनेगा, तो आपके बुढ़ापे पे खतरा रहेगा। ये फैक्ट है। और हम तो चाहेंगे भगवान किसी को भी बुरा बुढ़ापा कभी नहीं दे। आप मेरी जगह होते क्या मैं जो कह रहा हूँ आप उसे गलत कहते? आप कहते Waqar Raj गलत कह रहा है। बहुत लोग मुझे कहते हैं कि अरे ये आपका पैशन है, आप तो मटेरियलिस्टिक हो गए, आप पैसे के पीछे भाग रहे हो। अरे भाई, जो मुझे कह रहा है, मैं पूछता हूँ उनसे आप क्या जॉब कर रहे हो? तो जी मैं एक कंपनी में मार्केटिंग में हूँ। तो अब मैं बोलता हूँ अच्छा काम करो, अब जॉब छोड़ के बैठ जाओ और मेरे साथ चलो हर रात video करने के लिए। तो सर कुछ मिलेगा इसमें? अरे कुछ नहीं मिलेगा। फिर देखिए कॉल आना बंद हो जाता है। चलो वो बात अलग हो गई। तो मेरा ये कहने था, कहना था कि लक्ष्मी भगवान ने बड़ी मेहनत, मैंने बहुत मेहनत किया तब जाकर के लक्ष्मी भगवान मेरे द्वार पर आती है, मेरा दरवाज़ा खटखटाती है। अब मैं बार बार दरवाजे बंद करूँ तो ये तो अच्छी बात नहीं है ना।
YouTube को, भूत प्रेत, इधर जाना उधर जाना, यहाँ video करना, है ना। और दूसरी चीज़ इनके अप-, अपने अलग खतरे हैं। आपको क्या लगता है कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ नोएडा और मैंने कोई खाली जगह देखी, कोई खाली बिल्डिंग देखी, हाँ, वीरान है, वहाँ घुस गया वहाँ पे। अरे किसी की तो होगी वो, बिल्कुल लावारिस तो नहीं होगी, किसी की तो होगी। पुलिस वहाँ से आ रही है, दस सवाल पूछेगी, क्या कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, यहाँ पे क्या काम है तुम्हारा, रात को एक बजे यहाँ तुम क्या कर रहे हो। अच्छा, वो भूत प्रेत ये सब नहीं समझते हैं, paranormal और के टू ए टू देख के नहीं चमकेंगे वो, बिल्कुल बोलेंगे भाई पहले तो थाने चल, हमें सेटिस्फाई कर दे, बड़े बाप बड़ा बाबू को सेटिस्फाई कर दे कि तू कर क्या रहा था यहाँ पे, ये हो गया। चलो वो तो फिर भी तमीज़ से में रहते हैं पुलिस वाले। दूसरी चीज़, अगर उस प्रॉपर्टी का ओनर वहाँ उस टाइम आ गया तो भैया वो लाठी डंडों से बात करेगा। आप खुद इससे ये सोचो कि आपकी कोई प्रॉपर्टी है और आप आ, कि वो प्रॉपर्टी बंद है, सुनसान है, रूम टाइप का बना हुआ है, खुला है, आपने प्लान बनाया यार बनाएंगे पाँच साल बाद, दस साल बाद, बच्चों के लिए बनाएंगे यार, ठीक है, पैसे आएंगे बनाएंगे। लेकिन मुझे लगा कि अरे यार ये तो बंद है, खुला है, चल यार यहाँ कोई ना कोई कहानी बना के video कर लेते हैं। और आप वहाँ से एक किलोमीटर दूर या पाँच सौ मीटर दूर अपने किसी फ्लैट में या फार्म हाउस में रहते हैं, आपको पता लग गया, आप आ गए, तो भाई आपका फ़र्ज़ बनता है मुझे डंडे से मारना, क्योंकि मैं आपकी प्रॉपर्टी में बिना परमिशन लिए घुसा हूँ। क्या आपके घर में मैं बिना परमिशन लिए मैं घुसूंगा तो आप क्या welcome करोगे? थप्पड़ मारोगे ना आप? बड़े यूट्यूबर देखो यार पकड़े गए हैं ऐसे, खास के दिल्ली के थाने में उनकी रात गुजरी है, बताते कोई नहीं है, दिखते कोई नहीं है, लोकेशन के चक्कर में। इसलिए क्या है कि इस तरह के वीडियोस के लिए लोकेशन नहीं मिलती। पहले आपको क्या लगता है किसी के खेत में जाके video कर रहे हो और खेत का जो किसान है वो साइड में सोया, उसने देखा लाइट वाइट बत्ती बत्ती जल रही है, अच्छा, और उसने सुना अच्छा भूत प्रेत की बात हो रही है, वो तो लठ ही चलाएगा फिर जाके वहाँ पे। कोई नहीं चाहता ऐसा, कोई नहीं चाहता कि उसकी प्रॉपर्टी है मेरी, ये प्रॉपर्टी है, मैं इसको भूतिया बता दूँ। हालांकि ये गलती मैं कई कई बार कर चुका हूँ कि अगर ये अस्सी लाख की प्रॉपर्टी है तो कल पता लगा साला इतना फेमस हो गया ये कि भाई ये तो तीस लाख में भी ना बिकेगा, क्यों, भूत रहते हैं आप। होता है ऐसा, होता है, बहुत सारे ऐसे इंडिया में प्रॉपर्टी अटकी हुई है। खैर हमारे पास तो इतना पैसा नहीं है, नहीं तो हम खरीद लेते ऐसी भूतिया प्रॉपर्टी को, इतने बड़े आदमी हम नहीं हैं। चलो जीटी पैरा में आए, उनका पैशन था, उन्होंने बस एक गलती की कि बीच में उन्होंने पायलट का कोर्स को छोड़ दिया। मैं आज दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर उन्होंने पायलट का कोर्स नहीं छोड़ा होता और एक समय निकाल करके कभी कर लिया तो कर लिया पैरा, आज वो हमारे पास, हमारे बीच ज़िंदा होते, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी होती।
और सबसे बड़ी जो बात है कि उनके डैड और उनकी मॉम, उनका जवान बेटा नहीं जाता, इकलौता बेटा, भूतों ने नहीं मारा था। विकीपीडिया में जा कर के देख लेना, gaurav tiwari गूगल पे सर्च करना, विकीपीडिया में देख लेना, रियल रीज़न आ जाएगा कि उनकी डेथ हुई थी। तो भी मेरे पे भरोसा नहीं है तो जनसत्ता 2016 सितंबर वहाँ का एडिशन देख लेना, बिलीव कर लेना। नहीं तो ठीक है, आप मानते रहो, आप मानते रहो भानगढ़ के भूतों ने मारा था। तो इसका मतलब क्या मैं कोई पैरा video नहीं करूँगा? देखिए, paranormal पे मैं video करूँगा, ज़रूर करूँगा, और वो नॉलेज बेस्ड videos होंगी। आप मुझसे एक्सपेक्टेशन फ़िलहाल तो मत रखिए कि मैं किसी लोकेशन पे जाऊंगा स्पेशली इसके लिए समय निकाल के और video करूंगा, क्योंकि 10 साल से यही चल रहा है, यही इक्विपमेंट में हम दिखा रहे हैं हमें। देखिए, मुझे तो कुछ वैसा जो भी मिला है कैमरे वैमरे में आपने सब कुछ देखा है, कुछ भी मेरे सामने आज तक आके नहीं खड़ा हुआ, जैसे कई यूट्यूबर के सामने आके खड़ा हो जाता है या उनके ऊपर पत्थर भी चलता है, कहीं आग भी लग जाती, मेरे साथ नहीं हुआ है। और मेरे ख्याल से दुनिया में जितने भी जेन्युइन इन्वेस्टिगेटर हैं उनके साथ नहीं हुआ ऐसा। तो पैरा पे मैं video करूंगा। और पैरा पे, पैरा की जानकारी के लिए देखिए, आपको तीन चीज़ों की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है, स्पेस, टाइम एंड कॉन्शियसनेस। अब इन तीनों चीज़ों का जो अब कह लो कि इसका एक्सप्लेनेशन है ना, वो भी एक आपको ऐसा बंदा चाहिए जो एक्सप्लेन कर सके कि कॉन्शियसनेस, टाइम, स्पेस, इसमें रिलेशन क्या है। ये थोड़ा सा क्वांटम मैकेनिक्स की तरफ आ जाता है, क्वांटम फिजिक्स, जिस पे Sushant Singh Rajput स्टडी कर रहे थे, जैसे मुझे लगा है उनके INSTA के पोस्ट से, कुछ कुछ मैंने देखा था उनके डेथ के टाइम में कि हाँ, कि उस बंदे का दिमाग इस, इस चीज़ों में काफ़ी चलता है। चलो अब आते हैं सबसे सेंसेशनल टॉपिक पे कि gaurav tiwari के जो गले पे काला निशान आया था उसकी क्या कहानी थी। देखिए, बहुत जांच पड़ताल करने के बाद कई साल गुजर गए इसमें। कुछ लोग मुझे ऐसे मिले और कुछ लोग ऐसे भी मिले जो कि उस फला मोर्शरी मुर्दा घर में जहां उनकी बॉडी पड़ी थी, रिटायर्ड हो चुके हैं, उनसे भी बात हुई, थोड़ी मेहनत भी करनी पड़ी थी। देखिए, काले निशान का राज ये है कि जब उन्होंने अपने आप को हैंग किया था तो ये सारा रेड था, पूरा ये रेड था, ये जो एरिया है ये लाल था, रेड था।
ठीक है, गिर जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है, हॉस्पिटल ले जाया जाता है। डॉक्टर कह देते हैं कि नहीं, अब इसमें जान नहीं है, he is no मोर। ठीक है, बॉडी को रख दिया जाता है, फिर पोस्टमार्टम के लिए डाला जाता है। प्रोसीजर होता है एक, सरकारी है या कोई भी हॉस्पिटल में ऐसा कि अननेचुरल डेथ हुई है तो पोस्टमार्टम होना है, पोस्टमार्टम होता है। ये सारा कुछ हो जाने के बाद बॉडी को फिर से डाल दिया जाता है कोल्ड स्टोरेज में। सुबह में 8 जुलाई को जब बॉडी हैंडओवर करना था जीटी के फैमिली को, तो जो वहाँ पे हैंडलर्स थे कोल्ड स्टोरेज और वहाँ का जो एरिया, जो पोस्टमार्टम वाला जो लगता है उससे रूम वहाँ का, इन्होंने क्या किया, बॉडी को निकाल के स्ट्रेचर पे रख करके कपड़ा हटाया, कपड़ा हटाया और गौरव का सर घुमा हुआ था, आपने देखा होगा यहाँ का। देखो सीधी सी बात है, अगर कोई भी चाकू से ऐसे करके अभी मान लीजिए हाथ ऐसे करता है, ब्लड दिखेगा, ब्लड निकल गया, छोड़ दिया उसको, खून साफ कर लिया, खून को रोक लिया किसी तरीके से। कल सुबह जाके देखना ये डार्क सा आपको दिखने लगेगा, ये रेड नहीं दिखेगा, डार्क सा दिखने लगेगा। यही हुआ था। और फिर चालाकी क्या कि फ़ोटो को थोड़ा फ़िल्टर विल्टर करके उसको ऐसा कर दिया कि वो ब्लैक सा दिख रहा था। अब उस ज़माने में उस बंदे को वायरल होने का शौक़ था, तो उसने बड़े छोटे पिक्सल की फ़ोटो, शायद 1 मेगापिक्सल भी नहीं, 0.5 मेगापिक्सल भी नहीं, 0.3 या 0.25 मेगापिक्सल की फ़ोटो को कहीं अपलोड कर दिया, जिसको सारे मीडिया वालों ने उठा लिया, सारे यूट्यूबर ने उठा लिया, सबने उठा लिया। और उसके बाद उसके बाद ये मतलब क्या सही बोला ना, उसके बाद ये चल गया जी कि Black मार्क है gaurav tiwari को किसी भूत प्रेत पिशाच डो आ, क्या बोलते हैं डेमन ने मारा है, समझे? इन बातों को सोचकर देखो गुस्सा तो बहुत आता है, लेकिन पब्लिक से अगर मैं बात करूंगा ऐसे पब्लिक तो पब्लिक के सामने गुस्सा नहीं जाहिर कर सकता, लेकिन बुरा ये लगता है कि लोग गिद्ध की तरह हैं। जैसे गिद्ध होता है ना अफ्रीका के जंगल में या किसी भी जंगल में, बाघ शिकार कर रहा है किसी का भी, गाय का, बंदर का, वाइल्ड बिस्ट का, जेब्रा का, तो गिद्ध पहले से तैयार होता है कि अरे ये खा के जाएं उसके बाद मेरा नंबर आएगा। तो यही कुछ हो गया है यार।
इसलिए ना मुझे, और चूँकि कोई रेगुलेटरी बॉडी नहीं है paranormal के अंदर, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है ना, जो जिसने बना दिया मतलब वो ऑथेंटिक है, जो जिसने ये कर लिया। इसलिए तो अब जो मेरी वीडियोस आएगी उसके जो मैं बता देता हूँ topic, space, space mysteries, geological mysteries, geographical mysteries, about geography, galaxy, general awareness, आप कह लो कि थोड़ा बहुत क्वांटम मैकेनिक्स, क्योंकि इसको अगर बहुत साइंटिफिकली अगर मैं जाऊंगा तो शायद लोगों को लगेगा बहुत कॉम्प्लेक्स हो गया है, वो देखना नहीं चाहेंगे। <coughs> और भी अगर आपको कोई टॉपिक ऐसा लगता है कि हाँ मुझे कवर करना चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। बट इतना ध्यान देना कि अब जो मेरी टॉपिक आएगी अगर आप अपने बच्चे को दिखाओगे तो उसका कल सुनहरा होगा। पहले मैं कोई video जो करता था, यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ अपना ताम झाम रख करके, आप अपने बच्चे को नहीं दिखा सकते, गलत असर पड़ेगा। तेरह साल, चौदह साल, पंद्रह साल का है, सोलह साल का है, सत्रह साल का है, लेकिन वो जो वीडियोस होगी आप इजीली दिखा सकते हो, बल्कि उसका माइंड खुलेगा, उसको समझने में जो उसे आगे पढ़ना है काफ़ी कुछ पहले पता लग जाएगा। तो दोस्तों मुझे यही कहना था, आज के लिए बस इतना ही। आप सब अपना ख्याल रखें। जय हिंद।